Hey guys, welcome back to my channel. So मैं फाइनली मैंने देख ली है मिसमैच, जो कि Netflix की ओरिजिनल वेब सीरीज़ है। 20 November में रिलीज़ हुई थी और फाइनली पाँच दिन बाद मैंने देख ली। ओह God, after a long time. तो इसमें क्या खास बात है, इसमें प्राजक्ता कोली जो कि famous Indian YouTuber popularly known as mostly sane, उन्होंने डेब्यू किया। तो उनका डेब्यू कितना दमदार है, स्टोरी कितनी अलग है। एंड Rohit Saraf जिन्हें हमने लास्ट टाइम लूडो में देखा था पर्ल मैनी के साथ, तो उनका यहाँ पे उनके साथ मतलब जो केमिस्ट्री कितनी अच्छी है वो हम लोग जानेंगे इस रिव्यू में। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, पसंद आ जाए वीडियो एंड आपको हेल्पफुल लगे। अगर अभी तक आपने नहीं देखा है, आप जानना चाहते हो कि आपको देखनी चाहिए नहीं देखनी चाहिए, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिए। एंड आपको अगर थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। एंड मेरे चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब का बटन दबाइए, बेल आइकन को दबाइए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले जब भी मैं अपलोड करूँ न्यू वीडियो। तो जल्दी से रिव्यू शुरू करते हैं, पहले डिस्कस करते हैं स्टोरी। तो स्टोरी है ऋषि नामक लड़के की, अठारह साल साल है इसका इसकी उम्र, जो कि इसे पहली नज़र में ही प्यार हो जाता है डिम्पल नामक लड़की से, जो कि है प्राजक्ता कोली डिम्पल, एंड ऋषि जो है वो है Rohit Saraf. तो इन दोनों का मतलब वो फैमिली जो है वो लोग थोड़ा सा मैच कराने की कोशिश करते हैं, मतलब शादी के लिए। तो सत्रह साल के उम्र के लड़का लड़की मतलब निब्बी, और अठारह साल के लड़का मतलब अभी अभी एडल्ट में घुसा ही है, इसको ना करियर की ना जॉब की कुछ किसी चीज़ की इंटरेस्ट, मतलब किसी चीज़ों में इंटरेस्ट नहीं लगाना है, कुछ करियर के बारे में नहीं सोचने के लिए बोल रहे, सीधा बोल रहे बेटा शादी कर ले भाई, कल कर ले, क्योंकि हम लोग तो ठहरे बड़े Rajasthani royal peoples, we have plenty of money, हमें पैसे का करियर का क्या करना है, अचार डालेंगे क्या, नहीं भाई तुम शादी कराओ आराम से ऐश करो। तो ऐसे टाइप के उनके फैमिली वाले हैं। मतलब मैं देखने के बाद मुझे लगा भाई क्या है फैमिली, भाई हम लोग को ऐसी फैमिली मिल जाए तो भाई जीवन सफल नहीं भाई क्या विफल हो जाएगा, छोड़ो। तो बैक टू द स्टोरी. तो इन दोनों के बीच में जो मतलब क्या उसे प्यार हो पाता है नहीं, क्या ये दोनों मिल पाते हैं या नहीं। एंड हाँ, ये डिम मतलब ये जो Rohit Saraf का कैरेक्टर जो है ऋषि, वो डिम्पल जो कि एक ऐप डेवलपमेंट कोर्स के लिए, छोटे से कोर्स के लिए, शॉर्ट टर्म कोर्स के तीन महीने कोर्स के लिए वो जाती है जयपुर। तो ये जनाब जो है इन्हें इम्प्रेस करने के लिए और इनके साथ टाइम बिताने के लिए और इन्हें जानने के लिए ये भी चले जाते हैं, ये भी ज्वाइन कर लेते हैं ये कोर्स। तो इन दोनों के बीच मतलब वहाँ पे कुछ कुछ पकता है, कुछ बनता है या कुछ होता है नहीं, ये आप लोग जानोगे इस वेब सीरीज़ में। तो अब बात करते हैं स्क्रीन प्ले की। तो देखिए स्क्रीन प्ले आपको स्टोरी समझते ही पता चल गया होगा कि स्टोरी बहुत ही मतलब क्या रूटीन है, कुछ न्यू नहीं है गाइस, कुछ भी न्यू नहीं है। सिर्फ मेन लीड दोनों जो है वो दोनों ही न्यू है, मतलब दोनों की पेयरिंग न्यू है, अदरवाइज कुछ भी न्यू नहीं है। स्टोरी वही हो गई कि लड़के को प्यार हो जाता है, पहली दफ़ा जब भी देखता है लड़की से प्यार हो जाता है, जो कि सबसे बड़ा डिल्यूजनल मतलब क्या, बहुत ही क्या उसे कहते हैं, बहुत ही फेक थ्योरी है गाइस कि पहली नज़र में प्यार हो गया। भाई उसे ये हो गया हो गया और क्यों प्यार होता है? Because she is very simple and she has not put on makeup, that's why she is look so natural, that's why he got addicted to her. Okay, कोई बात नहीं, ठीक है, सबकी अपनी अपनी चॉइस होती है, उसकी भी अपनी अपनी चॉइस है। तो ये इंसान जो है इनके पीछे पड़ जाते हैं कि उसके पीछे मतलब मतलब उसे जानेंगे, पह जानेंगे, उसके करीब आने की कोशिश करेंगे, तो ये जनाब जो है वो भी पहुंच जाते हैं जयपुर। तो मुझे ये बंदा, इसे आप लोग स्टॉकिंग नहीं कहते? नहीं भाई, स्टॉकिंग कहा है, इसका तो ये सच्चा प्यार है भाई। जुनून देखो, ऑब्सेशन देखो, फितूर देखो, लोग तो भोले बोलेंगे देखा कितना प्यार करता है, लेकिन नहीं भाई, हमारे लैंग्वेज में इसे स्टॉकिंग कहते हैं, प्रॉपर स्टॉकिंग। और ये इंसान जो स्टार्टिंग में ही जाते जाते बोलता है हेलो फ्यूचर वाइफ, तो कोई भी लड़की उसके ऊपर, और ये लड़की पता है इतना मतलब उसी के उसी टाइम उसके ऊपर कॉफ़ी फेंक देती है। कोई भी लड़की बोलेगी भाई क्या किस्म के इंसान हो, कुछ भी मतलब इग्नोर करेगी, इग्नोर तो नहीं करेगी भाई, को एक दो बात सुना देगी, थोड़ा ना मुंह के ऊपर ही कॉफ़ी फेंक देती है। और इस लड़के के अंदर थोड़ी सी भी सेल्फ Respect नहीं है, मुंह उठा के फिर से चला जाता है उसके पीछे। मतलब ऐसे लड़कों और ऐसे लड़कियों के भी वजह से और ऐसे वेब सीरीज़ के वजह से एक फेक थ्योरी आजकल के युवाओं में पैदा होती है कि भाई ऐसे स्टॉक करने से लड़की पट जाएगी, ऐसे मतलब उसके पीछे करने से या उसके पीछे आगे पीछे घूमने से लड़की को लगाव हो जाएगा। भाई हो जाएगा, लेकिन आ, मतलब ये तुम ना ये क्या उसे कहते हैं, सच्चे आशिक या तुम्हें होपलेस लवर नहीं, तुम्हें चेप कहा जाएगा, जो कि मतलब क्या उसे कहते हैं, क्या उसे कहते हैं यार, हाँ, जो कि फेविकोल की तरह चिपकना चाहता है, कभी भी मतलब कुछ भी हो जाए चिपकना ही चाहता है। और ये इंसान, ये लड़का जो है हमेशा एड़ी चोटी का जोर लगाता है कि इस लड़की के साथ मतलब क्या उसे कहते हैं, मतलब सेट हो जाए। एंड ये लड़की, आपको तो पता है ऐसे टाइप की स्टोरीज का क्या होता है, बाद में लड़की जितने भी नखरे करे जितने भी करे, लड़की को तो पटना है ही, क्योंकि हमें स्टोरी मतलब क्या उसे कहते हैं, अच्छी एंडिंग जो दिखानी है, हैप्पी एंडिंग जो दिखानी है, सैड एंडिंग किसी को पसंद है नहीं भाई, रियलिस्टिक तो हम दिखाएंगे ही नहीं, सब ओवर द टॉप दिखाएंगे, क्योंकि ये भी ओ टी टी प्लेटफॉर्म है। तो उसके वजह से इन लोगों ने वही दिखाया जो कि स्टोरी लाइन बहुत ही प्रेडिक्टेबल है गाइस, मतलब इतनी प्रेडिक्टेबल है अब कोई भी बोल देगा। एंड यहाँ पे इन लोगों को सत्रह साल और अठारह साल का दिखाया गया है, जबकि यहाँ ओरिजिनली Rohit Saraf जो है वो अबव ट्वेंटी के हैं and Prajakta Koli we all know she is twenty seven years old. तो आप लोग उसी एज के लड़का लड़की को कास्ट करते बहुत अच्छा होता है, लेकिन नहीं, इन लोग को तो यही नहीं किससे कास्ट कराना था। भाई क्या अजीब किस्म के हैं। एंड ये लोग पता है, ये लोग जिस कोर्स के लिए भी गए हैं ना, वहाँ पे भी वो लोग क्या कर रहे हैं पता है, कोर्स के अलावा सब कुछ कर रहे हैं, मतलब डिस्कशन भी कर रहे हैं, मतलब कोई अपना ठरक शांत करने के लिए मैस्टरबेट भी कर रहा है, कोई यहाँ पे मतलब अपना क्या हो सकता है वो लंगड़ा है, मतलब he is मीन्स लाइक फिजिकली हैंडीकैप तो उसके मैं किसी का मजाक नहीं उड़ा रही, जस्ट बोल रही फिजिकली हैंडीकैप्ड है, तो वो वहाँ पे अपना फ्रस्ट्रेशन जो है एंड कब किसी से भी तमीज़ से बात नहीं करता, उसका वो हमेशा एंगर, मतलब टीचर के सामने भी वैसे ही बात करता है। भाई टीचर टॉलरेट कैसे कर रहा है, हमारे यहाँ तो निकाल देते हुए इसकी शक्ल नहीं देखते, कॉलेज से रस्टिकेट कर देते, नहीं इन ये टीचर जो है बहुत अच्छा टॉलरेट कर रहा है, मानना पड़ेगा भाई, क्या पैसा देने से क्या कुछ नहीं होता। तो उसके बाद जो है और एक पता है, एक एपिसोड तो ऐसे दिखाया गया, ऐसे धुआंधार पार्टी कर रहे, मतलब एक लड़की ने उन्हें बुलाया भी नहीं और इन लोगों सब लोग के सब लोग आ गए। मतलब कहाँ होता है भाई, अगर तुम्हारा कोई क्लासमेट और तुम्हें सिर्फ किसी और के क्लासमेट असाइनमेंट करने के लिए बुलाया हो, तुम अगर दस पंद्रह लोग को बुला दोगे तो तुम्हें उल्टे लात नहीं पड़ेगी, नहीं तो नेक्स्ट दिन तुम्हें लताड़े नहीं जाओगे, नहीं तो तुम तुम्हें फ्रेंड मतलब कि ऐसा कॉर्नर नहीं कर देंगे, नहीं तो तुम्हें गाली गलौच नहीं करेंगे, नहीं तो तुम्हारे मतलब तुम्हें फ्रेंड जो है वो गुस्सा नहीं होगा। नहीं भाई, यहाँ तो कुछ नहीं हो रहा है, यहाँ तो सब लोग आ रहे हैं, बिरयानी पार्टी खा रहे हैं, पिज्ज़ा खा रहे हैं, दारू पर रहे, पी रहे फ्री के, एंड अलग लोगों को बुला भी रहे कि तू इधर आ जा, वो इधर आ जा, मतलब एक एक किस्म के अलग अलग किस्म के लोग इसमें रखे हैं एंड सबका कैरेक्टर बहुत अलग है। एंड कहीं कहीं पे तो आपको लगता है आप सस्ता स्टूडेंट होती है देख रहे हो, सीरियसली मुझे वही लगा। लेकिन यहाँ क्या है, ये लड़का सिर्फ शादी करने के लिए आया है, मतलब तुम्हारे हॉबीज़ और तुम्हारे जो क्या उसे कहते हैं इंटरेस्ट, तुम्हारा करियर कोई मायने नहीं रखता, सिर्फ लड़की के पीछे तुम्हें शादी करना ही है एक में, और वो भी अट्ठाईस साल के, नहीं तो थर्टी एट साल के हो गए, नहीं तो फैमिली का प्रेशर है तो समझ सकते हैं यार, अठारह साल के ही तो हो, थोड़ा होमवर्क कर लो, कॉलेज चले जाओ, थोड़ा बंक मार लो, अपनी लाइफ जी लो, क्या करना है डिसाइड कर लो। लेकिन नहीं, इनको तो भाई आशिकी करनी है, इनको तो चुम्मा चाटी। और to be very honest guys, आपको स्पॉइलर नहीं देना चाहती, लेकिन एक बात मैं बता दूं, यहाँ के कैरेक्टर किसी के साथ कभी भी किसके साथ किस कर रहे, किसके साथ नंग, किसके साथ नंगे हो रहे, किसी के साथ चुम्मा चाटी कर रहे हैं। प्राजक्ता कोहली का कैरेक्टर पता है आपको, सबसे कंफ्यूज, सबसे कंफ्यूज लड़की का कैरेक्टर लगता है देख के, लगता तो है बड़ी सॉर्टेड है, लेकिन दिखाती जो है वो एक्चुअल में है नहीं। एंड लास्ट में एक और बंदे को किस कर दिए तो आपको लगता है भाई ओ बहन ये तुम क्या कर क्या रही हो, क्या दिखाना चाहती हो। And to be very honest, जिस मतलब ये मतलब इन लोगों ने स्टोरी दिखाने की कोशिश की है, कॉन्सेप्ट अगर किसी शॉर्ट टर्म कोर्स में भी गए, कहाँ पे ऐसा होता है गाइस कि कोई एक दूसरे को बुली कर रहा है, यहाँ पे टीचर कुछ भी नहीं बोल रहा, एक दो को इतना स्ट्रांगली नहीं बोल रहा कि तुम ऐसा कैसे बोल सकते हो, आई विल फायर यू, मतलब कुछ भी कर दूंगा, ऐसा कुछ नहीं बोल रहा है यार। ये लोग सब लोग मजाक उड़ाए जा रहे हैं, ये टीचर कुछ नहीं बोल रहा। ऐसा तो फिल्मों में ही होता है गाइस, नेचुरल तो बिल्कुल नहीं होता। यहाँ पे कुछ एक दूसरे को बोलो भाई, गाली मुंह से मतलब फक बोल, कैसे बोल भी रहे हैं, मतलब कुछ तो रियलिस्टिक रखो। नहीं भाई, मतलब ये देखने का छः एपिसोड देखा मैंने, सोचा भाई क्या बना दिए ये लोग। एंड प्राजक्ता कोहली मुझे सच में समझ में नहीं आया कि इन्होंने क्यों ये मतलब क्या साइन किया, इसमें कुछ भी ऐसा कुछ नहीं। और वो जैसा कैरेक्टर भी प्ले किए, मैं बताना भूल गई कि उनका ना यूट्यूब करियर में मतलब उन्होंने जितने वीडियोस बनाए हैं उसमें सारे आधे आधे प्ले कर लिए, क्योंकि मैंने मोस्ट ऑफ द 95 वीडियोस, 95% उनके वीडियोस देखे हैं, तो मैं बता सकती हूँ कि इन्होंने ऐसा टाइप का कैरेक्टर भी प्ले कर दिया। हाँ, चुम्मा चाटी नहीं किया है लेकिन और सब कुछ कर लिया है। तो back to the screen play, overall मैं बोल दूँ स्क्रीन प्ले बहुत ही प्रेडिक्टेबल है, घटिया है, आपको कुछ भी अच्छा नहीं लगे, कुछ न्यू नहीं है। तो अब बैक टू, अब बात करते हैं कास्ट के काम के बारे में। तो यहाँ प्राजक्ता कोली जो कि डिम्पल आहूजा का किरदार प्ले कर रही हैं, तो शी इज़ गुड, या गुड ही कहा जा सकता है और कुछ नहीं। यप। एंड अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं Rohit Saraf की। तो Rohit Saraf जो कि ऋषि सिंह शेखावत का किरदार प्ले कर रहे हैं, तो उनका काम यहाँ पे बहुत अच्छा है। He is playing boy next door, cute, simple, sweet, क्या उसे कहते हैं, hopelessly love, hopeless lover. And उनके प्यार के सिवा कुछ काम है नहीं लड़के, और उनको देख के ना मतलब बड़ा क्यूट ऐसे गाल दबान, गाल खींचने का मन करता है। And he is very handsome, is the most chocolatey boy. And वो लूडो में उनका काम इतना ज़बरदस्त था भाई, यहाँ पे वो वेस्ट हो गए सीरियसली। Rohit Saraf, अगर आप इसे देख रहे हो तो प्लीज़ नेक्स्ट टाइम ऐसे टाइप की वेब सीरीज़ मत कीजिएगा। एंड हाँ गाइज, ये सीज़न टू भी आने वाला है। ओ गॉड, सीज़न वन ही इतना आ, मतलब अनबियरेबल, सीज़न टू कैसा होगा only God knows and time will tell. तो अब बात करते हैं यहाँ पे और सर सपोर्टिंग कास्ट की, जो विद्या मालवाड़े जो कि यहाँ पे जीनत करीम का किरदार प्ले कर रही हैं, तो उनका काम भी यहाँ पे अच्छा है। एंड यहाँ पे RanvijaySingh जो कि सिद्धार्थ सिन्हा का किरदार प्ले कर रहे हैं, ही इज़ प्लेइंग द टीचर, तो यहाँ पे इनका कैरेक्टर भी अच्छा ही है, ज़्यादा कुछ खास नहीं है। तो अब बात करते हैं यहाँ देवयानी शौर्य की, जो कि नम्रता का किरदार प्ले करी है। She is playing best friend of Rishi and उनका जो है बहुत सारे सीन में उनका बहुत अच्छी एक्टिंग है। एंड एक सीन में है जिसमें कि she breaks down and she says that अगर मेरे फैमिली को ये सच्चाई पता चल गई तो मेरी शादी करा देंगे, एंड तुमने एक झटके में मेरे मतलब विश्वास, मेरे फ्रेंडशिप, ट्वेल्व ईयर्स फ्रेंडशिप को तोड़ दिया। ऋषि को जो बोलती है रोके चली जाती है, वो सीन, इन दोनों की केमिस्ट्री बहुत अच्छी लगती है एज अ दोस्त। यहाँ पे जैसे कि वेब सीरीज़ में भी बोलते हैं राहुल अंजलि की जोड़ी कुछ कुछ होता है कि ओ God please don't create all this kind of. मुझे तो ये डर है कि सीज़न टू में इन दोनों को कपल ना बना दे भाई, मत बनाओ मत बनाओ मत बनाओ प्लीज़ मत बनाओ, ऑलरेडी इतनी सारी चूतियाँ पे हैं, हम लोग को नहीं झेलना है। तो इनका का किरदार जो है बहुत अच्छा, और भी बहुत सारे सपोर्टिंग एक्टर्स हैं जो जिनका काम यहाँ पे बहुत अच्छा सपोर्ट है। तो ओवरऑल बोल दूँ तो कास्टिंग का काम ओके ठीक ठाक है, सपोर्टिंग कैरेक्टर के जो काम है वो ज़्यादा अच्छा है as compare to main leads. तो अब बात करते हैं बैकग्राउंड म्यूज़िक। तो बहुत सारे सॉफ्ट म्यूज़िक है जो कि प्ले होते हैं बैकग्राउंड में, जो कि सुनने में ठीक ठाक ही है, ज़्यादा कुछ खास नहीं है, ज़्यादा कुछ बुरा भी नहीं है, लेकिन या some of the songs are good, so background music is quite okay only, quite good.
एंड अब बात करते हैं सिनेमेटोग्राफी की, तो उम्मेद भवन राजस्थान की बात करें और सीनिक ब्यूटीज़ एंड वहाँ के जो क्या उसे कहते हैं पूरा का पूरा जो शूट किया गया है वो एक एक महल में किया गया है, वहाँ के पैलेसेस में किया गया है और उनकी ब्यूटी और उनकी सिनेमाटोग्राफी अच्छा ना हो ऐसा कैसे हो सकता है। वहाँ का सिनेमाटोग्राफी बहुत ही अच्छा है, तो सिनेमाटोग्राफी बहुत ही अच्छा लगा, बिगेस्ट प्लस पॉइंट लगा इस वेब सीरीज़ का जो कि मुझे ज़्यादा अच्छा लगा एंड बहुत ही अच्छा है। तो, तो निपुण धर्माधिकारी एंड आकर्ष खुराना का डायरेक्शन जो है यहाँ पे, दोनों का डायरेक्शन मुझे बहुत ज़्यादा खामियाँ लगा। मुझे लगा बहुत कुछ अच्छा हो सकता था। इन लोगों ने टिपिकल जो ओ, क्या हो सकता है हाई ऑन ओटीटी वाला ड्रामा कर दिया है इन लोगों ने, पूरा का पूरा मतलब क्या हो सकता है कोई भी हाई रियलिस्टिक नहीं है गाइस। पिछले बार आकर्ष खुराना का कारवां मुझे इतना पसंद आया था, इतनी रियलिस्टिक इतनी अच्छी मूवी थी कि मैं वो फिल्म को बार बार देख सकती हूँ यार। That movie is so good. मैं उनके डायरेक्शन इतना फ़ैन हो गई थी, he was one of the kind of director जो कि रियलिस्टिक सिनेमा को बहुत अच्छे से ले आते हैं, लेकिन यहाँ पे उनका डायरेक्शन बहुत ही मतलब बहुत ही मतलब डिसअपॉइंटिंग है गाइज। मैं इनको ही नहीं, निपुण धर्माधिकारी दोनों को श्रेय जाता है इसमें डिसअपॉइंटिंग में, क्योंकि मुझे इन दोनों का डायरेक्शन कुछ ज़्यादा खास लगा नहीं यार, क्योंकि स्टोरी इतनी अच्छी नहीं, इनको भी इतना you can't blame the director also because screenplay is actually not that much good and actors के परफॉर्मेंस मतलब सपोर्टिंग कास्ट को छोड़कर जो क्या उसे कहते हैं मेन कास्ट के पास इतना कुछ काम नहीं है, and story screenplay both are actually not that much impressive, quite predictable. इसके वजह से भी डायरेक्शन भी या कहीं कहीं पे डिप हो जाता है। तो हाँ, मैं जो लास्ट सीन बोली थी जो ऋषि एंड जो नम्रता दोनों के बीच का जो डायरेक्शन है, वहाँ पे डायरेक्शन कहीं यहाँ पे अच्छा है, वहीं पे ही मुझे थोड़ा सा डायरेक्शन अच्छा लगा, अदरवाइज कहीं और भी अच्छा इतना नहीं लगा। तो रिव्यू तो ख़त्म हो जाता है, बात करते हैं रेटिंग्स की। देखिए अगर आपने अब तक नहीं देखे तो आप बहुत लकी हो, मत देखो भाई, मत देखो, मत देखो। स्टूडेंट ऑफ द ईयर टू अगर पसंद आया था तो आपके लिए ये वेब सीरीज़ अच्छा है, स्टूडेंट ऑफ द ईयर पसंद आया तो आपके लिए अच्छा है। अदरवाइज अगर आप रियलिस्टिक कंटेंट मतलब रियलिस्टिक सिनेमा देखना चाहते हो और क्या उसे कहते हैं अच्छे कंटेंट की ओरिएंटेड ऑडियंस हो अगर मेरी तरह, तो आपको ऐसा टाइप के सारे वेब सीरीज़ रास नहीं आएंगी, क्योंकि ये सब मोह माया है, ये सब रियलिस्टिक नहीं है गाइस। हाँ, कौन जाता है तीन महीने की छुट्टी में दारू नशेड़ी ये सब ठीक है करते हो, लेकिन किसी और के घर में जाके कर रहे हो, कहीं पे कोई उल्टी कर रहा है, कभी कोई चुम्मा चाटी कर रहा है, कोई कपड़े नंगे हो रहा है, कोई किसके अंदर घुस रहा है, ऐसा नहीं होता रहा यार। ये लोग तो स्टूडेंट ऑफ द ईयर से आगे निकल गए, ऐसा नहीं होता। ओटीटी प्लेटफॉर्म में कुछ तो रियलिस्टिक रखना चाहिए था, तो उसके वजह से मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। इसके वजह से मैं इसे रेट करती हूँ two point five star out of five star. Highly disappointing, I will not recommend you, totally I will not recommend you to watch it. तो कैसे लगी आपको रिव्यू प्लीज़ comment सेक्शन में ज़रूर comment कीजिएगा। और हाँ, कल से एडल्ट वेब सीरीज़ के रिव्यू आते रहेंगे, तो प्लीज़ हैव पेशेंस। एंड uh, मेरे चैनल में अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए। तो मैं आपसे मिलूंगी बहुत जल्द एक नए रिव्यू में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।